भारत जिसमें बिन बिन राज्ये बिन बिन जिले और बिन बिन गाउं हैं यहां आपको हर राज्ये की हर जिले की हर गाउं की अपनी एक कहानी मिले तो आज हम आपको एक ऐसे गाउं में लेके जा रहे हैं जहां पर सारे घर मिडिल क्लास है यहां पर सभी लोग सरकारी नोकरी के पीछे बागते हैं इनके लिए सरकारी नोकरी ही सब कुछ है लेकिन इस गौम में एक फैमिली ऐसी भी है जिसका परधान अपने बेटे को सरकारी नोकरी में तो लगाना चाहता है लेकिन उसके बेटे को लगता है कि सरकारी नोकरी एक बंदन है वो तो अपने तरीके से ही जीएगा तो वो पैसा कमाने के लिए कुछ भी कर सकता है कुछ भी चाहे आप उसको चोरी कहें डगेती कहें या कुछ और कहें उसको इस बात से कोई फरक नहीं पड़ता वो पैसा कमाने के लिए कुछ भी कर सकता है लेकिन सरकारी नोग भी नहीं तो आईए हम आपको लेके चलते हैं उस गाउं में इस गाउं में कुछ लोग चाट बंधार के दिवाने हैं तो कुछ लोग गुलचार चानी वाला के तो तेरे भी ठेक दाएंगे अरे यार से चार जर गुनिया तो तेरे पच्छ रहता है तानी तो आटारी दाबा यहां पर सभी लोग किशी ना किशी काम में खोई रहते हैं और जो हमारी मुख्य फैमिली है वो अपने परिवारिक जगडे में ही खोई रहती है तो आईए मिलवाते हैं आपको उस फैमिली से आट शोरी फड़े व्ले पहक प्रे कैसे मर रही है को ले जिव ज्याड़े तो मत्मी मैं ने जारी है वो काल अगले नकोछ यह ऊड़े से मिले काल रूप छोरा के तोटे फोड़ दूमें तुचिंता लाग रहे अरे तेरा एसो रहत जोमारों को भर के चुप चाप सपूल में चलीगा मुँ दोक है अरे लोग पीड़े छोई कोड़े बजावार का सपूल सपूल लगारा खो रहा है तो दोस्तों अब हम आपको मिलवाने जा रहे हैं इनके बेटे से जो की इस कहानी का एहम हिस्सा है अँगा अश्म्याद में जोंगा भाष्य है और हो अस्तों वाई साब यह फर यह पंदरा रूपए है वाई समोज गर्दी पंदरा रूपए कुस्ताज जी आज आप क्या लए अरे आज लिखका है ना मोटा समान के ए एक फोन है और यह पर्स है कि रभाए सौब यह तो पुलिश वाले का पर्श है उस्ताज जी आपने तो आज पुलिश वाले कई बटवा मार लिया अरे हां भाई हम कहें इसका बटवा मार दे और अब इसको देखो मैं किस तरह का में लेता हूं कर नकली पुलिस वाला बनके खड़ाऊंगा रोड पे और लोगों को ठगूँँगा अब देखे कितना माल जा रहा हूं अरे ओ कल्वा के क्या माल एसो रैप्ट मारूंगी सकल बुजण जोंगी अच्या मुझे जिखा रही है अरे ओ कल्वा के छोड़ तायं क्योंगी तायं कुझे जो भाई क्योंगी तायं क्योंगी आयं क्योंगी लो बाई शाब आप कमाण अरे माड इतनी लेट लेक्ट आया क्या बाद हो गई बाई साब चाप पड़ रहा है बड़ी दिक्कत से आया आपके पास अरा बाई साब हम चाप पे कोई रोकते हैं बाई साब बड़े असले आगे हैं हमारे पास कि मियोजार पोजार जो चाब वो ले लियो इप बड़ाओ काम करना लागे हम बाई कोई दिक्क नहीं अभी तब तो जरूत नहीं है जब आमें जरूत पड़े कि तो हम आपसे दुर संपत करें ठीक श्वाय कोम लिए अधिकश्यर पावा ना पैल ऐकोल है डिखाप आप आजयर पावा नहीं है जिसे निजी नमस्ति करें transmis का ब्रूरा जिए को चुब से और है है र्जाबsinक控vens को अखाण हम अखाण अरे बेट्टे तुम आ गुरुजी मैं क्या कहते थी तुम कि मैं कभी काम्याब नहीं हो सकता ये दखो फिलिस वाला बन गया मैं अरे बेट्टा इस फोटो पर से तूंगली उठाओ नहीं जी नहीं मैंने फिल्टर नहीं लगा रखा बेजती ना हो जाए नहीं और बेट्टा उशी साकूल में जिससे तुम पास आउट होए थी ठीक है बेट्टा तुम मुझसे पैस से लेगा ना गुरुजी बेट्टा आज चोड़ दो कल से पहनाऊंगा बेट्टा आपके पास पढ़ती थे जब हम भी आपको बोत कहते थे कि कल कान कर लाएंगे लेकि येलो चाप भी चल दो और कल से अलमेट पहन के आएकर बरना दो अजार का चालान काड़ूंगा आपके लिए वाव उस्ताज जी आपने तो मास्टर को ठक दिया अरे हम कहें उसको ठक दे ये तो छोटा सा मास्टर था बस उस्ताज जी मुझे भी अपने जैसे चोरी अब ही तो दो जैब कार्ड निसीख पहले क्स्ताज जी जैब कार्ड टे यह मुझे एक साल हो गई मोजे भी बड़ा किम जी बूछे, अरे बड़ा काम सिखाएंगे तू इस सबर कर थोड़ा तुझे सारा काम सिखाएंगे मेर के बड़ा चोर मनें गाइज बिन तू मुझ हाइ झाल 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 हुआ longing हुआ हई disfr मारे लेक सेर पाड़ो पर मारा आग भैम मत पाड़ो के समझा ये समझा छोट्टू के समझा बाड़ो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो कोमेंट करो शेयर करो और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले